एक समय की बात है, एक छोटे से सुरम्य गांव में लियाम नाम का एक युवा लड़का और उसका वफादार कुत्ता मैक्स रहते थे। लियाम अपनी असीम जिज्ञासा और साहसिक भावना के लिए पूरे गांव में जाना जाता था। एक धूप वाली सुबह, जब पक्षी गा रहे थे और फूल खिल रहे थे, लियाम ने देखा कि एक नया परिवार बगल के खाली घर में जा रहा है। उनमें अमेलिया नाम की एक लड़की भी थी, जिसकी चमकती आंखों और उज्ज्वल मुस्कान ने तुरंत लियाम का ध्यान आकर्षित किया। जैसे जैसे दिन हफ्तों में बदलते गए, लियाम और अमेलिया जब भी रास्ते में मिलते तो एक दूसरे से शर्मीली नजरें और मैत्रीपूर्ण हाथ मिलाने लगते। एक दिन गांव के चौराहे पर मैक्स के साथ टहलते समय लियाम ने अमेलिया को एक बेंच पर अकेले बैठे सोच में डूबे हुए देखा। उसका दिल जोरों से धड़क रहा था, लेकिन उसने बातचीत शुरू करने का साहस जुटाया। मैक्स को अपने साथ लेकर वह उसके पास आया और अपना परिचय दिया। उन्हें जल्द ही पता चला कि उन्हें पढ़ने, संगीत और रोमांच का शौक है। लियाम ने साहस जुटाया और अमेलिया के सामने अपनी भावनाओं को कबूल कर लिया। उसकी खुशी के लिए वह शर्मा गई और स्वीकार किया कि उसे भी ऐसा ही महसूस हुआ।